तुम दोनों गाड़ी में बैठे हो, मैं सामने शॉप से होकर आती हूँ। आप क्यों जा रही हैं आप ही? उफो, दिल, मैं आ रही हूँ, बस दो मिनट। ड्राइवर अंकल, मेरी बहनों का ख्याल रखिएगा। izha हुक्म सुनाती गाड़ी से उतरती सामने शॉप में दाखिल हुई थी। ड्राइवर चौकन्ना होता गाड़ी से उतर कर खड़ा हो गया। आप इतनी परेशान क्यों लग रही हैं amima आप ही? साथ बैठी afaf ने उसे पुकारा। नहीं तो मैं ठीक हूँ। माथे पर आए पसीने के नन्हे कतरों को साफ करती हुई फ़ौरन से बोली, तुम्हारा एडमिशन हो गया? जी आप ही हो गया, कल से ज्वाइन करूँगी इंशाअल्लाह। amima ने मुस्कुराते कहा, आप ही मुझे कार में सफोकेशन हो रही है, मैं बाहर वेट करती हूँ जब तक आप ही आ नहीं जाती। amima की सुने बगैर ही afaf गाड़ी से बाहर निकलती साथ बने फुटपाथ पर बैठ खड़ी हो गई। दूर नहीं जाना afaf, वरना आप ही डांटेगी। उसे तंबी करते सीट से टेक लगाए amima ने आंखें मूंद ली। अपने बैग से कैमरा निकाले वो यूं ही उसे चेक कर रही थी जब अचानक ही afaf की नज़र खूबसूरत सी सफ़ेद और गोल्डन रंग की तितली पर पड़ी थी। उसने इतनी प्यारी तितली पहले कभी नहीं देखी। खुशी से चहकते afaf कैमरा थामे उसके थोड़े नज़दीक आई कि वो उड़ उठ पड़ी। इर्द गिर्द से बेखबर वो कैमरा हाथ में थामे उस तितली के पीछे भागने लगी ताकि उसकी खूबसूरती को कैमरे में कैद कर सके। उसके मुसलसल उड़ने की वजह से वो अपनी गाड़ी से काफ़ी आगे निकल आई थी, जिसकी खबर उसे तब हुई जब साफ़ सुथरी सड़क के दूसरे किनारे पर खड़ी afaf ने जा बेजा हॉर्न की आवाज़ें सुनी। इतने शोर पर वो एकदम से घबराते इर्द गिर्द देखने लगी, मगर अपनी गाड़ी कहीं नजर नहीं आई। अभी वो रोड क्रॉस करके आगे बढ़ती, कुछ बाइक सवार लड़कों ने उसका रास्ता रोका था। पहले से ही डरी सहमी afaf का दिल इस मुसीबत पर रोने को हुआ था। वो एक साइड से निकलती, एक ने अपनी बाइक से उसका रास्ता रोका था।
कहाँ जाना है मैडम? कहो, हम छोड़ देते हैं।
अबासत भरी नज़रों से उसका जायज़ा लेते उससे शोख लहजे में सवाल किया था। उन चार बाइक के दरमियान में खड़ी afaf ने नमकीन पानियों से भरी अपनी ग्रे आंखें उठाए उन्हें देखा। कुछ पल वो सब मबहूत से उसे देखते रह गए।
हाय, कितनी खूबसूरत है ये भाई।
पहले ने साथ खड़े लड़के को कोनी मारते कहा था, मुझे जाने दें प्लीज़। इल्तिजाइया लहजे में कहती वो रो देने को थी।
चल अपना नंबर दे, फिर हम तुझे जाने देंगे।
पहले बाइक सवार ने ललचाई नज़रों से उसे घूरते डिमांड की थी। अल्लाह जी प्लीज़ हेल्प मी। उसने शिद्दत से अल्लाह को पुकारा था।
पहले तू अपनी बहन का नंबर मुझे दे, फिर ये तुझे अपना नंबर देगी।
एक भारी रोबदार आवाज़ पर afaf समेत वो चार लड़के भी मुड़े थे। यहाँ पुलिस की वर्दी में मलबूस गुस्से से आग बगोला होते इंस्पेक्टर को देख उनकी सीटी गुम हुई थी। वो तो ऐसे ही रोड पर निकला था जब अचानक सामने सड़क पर ग्रुप बना देखा। वो जीप से उतरता वहाँ आया और उसकी बर्दाश्त की हद तो तब सवा हुई जब उसने उन लड़कों के बीच खड़ी लड़की को उनकी वाहियात बातों को सुना।
ओए भाग।
पहले की आवाज़ पर वो तीनों बाइक सवार अगले ही सेकंड में वहाँ से नौ दो ग्यारह हुए थे। सुख का सांस भरते afaf ने मशकूर होती नज़रों से उस इंस्पेक्टर को देखा था। आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर, उससे तहे दिल से कहा।
शुक्रिया की ज़रूरत नहीं।
taha ने बामुश्किल उसके चेहरे से नज़रें हटाई थी। या तो इंतहा की खूबसूरत थी या फिर उसके साथ में कोई कशिश थी जिसने taha Mir जैसे शख्स के दिल को किसी और ही रो में धड़कने पर मजबूर किया था।
अच्छी लड़कियाँ खुद को ढांप कर रखती हैं मैडम, वरना इन जैसे कुत्ते यूं ही आपके पीछे लगे रहेंगे।
उसकी जीन्स शर्ट पर धीमे लहजे में चोट करते taha वहाँ से पलट गया। afaf उसके जुमले का मफहूम समझती सर झुका गई।
तेरी क्या लगती है जो तू इसे मशवरे दे रहा था?
खुद को कोसते वो जीप तक आया था। जाने क्या वजह थी, उससे पलट कर एक बार पीछे देखा जहाँ वो लड़की अब नहीं थी। वो मीटिंग रूम में बैठा मीटिंग में मसरूफ़ था जब अचानक उस कमरे में मोबाइल की आवाज़ गूंजी थी। फैसल हमजा समेत वहाँ मौजूद तमाम स्टाफ आर्यान की तरफ मुतवज्जह हुआ था।
सॉरी जेंटलमैन, मेरी बीवी की कॉल है।
आर्यान ने मुस्कुराते मोबाइल कान के साथ लगाया था, मगर दूसरी तरफ से मिलने वाली खबर ने उसके पैरों के नीचे से ज़मीन खींची थी। फैसल और हमजा उसके बदलते तासुरात देख अपनी जगह से उठते उसके करीब आ खड़े हुए थे।
क्या हुआ है भाई, कोई परेशानी है?
हमजा ने उसका कंधा थपथपाया, मगर आर्यान की हालत ऐसी थी जैसे सांप सूंघ गया हो। बदन ऐसा था मानो काटो तो लहू नहीं।
रोज़ खो गई है, उसे कोई ले गया है।
आर्यान के हवास साथ छोड़ने को थे। फैसल हैरत के मारे तंग खड़ा था। बैठे बिठाए इतनी बड़ी आफत उनके सर पर आन टूटी थी। आर्यान के हवास साथ छोड़ने को थे। फैसल हैरत के मारे तंग खड़ा था। बैठे बिठाए इतनी बड़ी आफत उनके सर पर आन टूटी थी। जिसका डर था वही हुआ। उसकी बेटी को उससे छीन लिया गया था। अब देखना ये था कि आर्यान मलिक अपनी बेटी को वापस ला सकेगा या नहीं।
हमजा, मलाइका को कॉल करो फ़ौरन और वहाँ की सूरत हाल मालूम करो।
गाड़ी रिवर्स गियर में डाले आर्यान ने जल्दी से कहा। फैसल मोबाइल में घुसा अपने ही किसी चक्कर में था। गाड़ी हवाओं में बातें करती एक खंडरनुमा जगह पर पहुंची थी।
क्या ये वो जगह है? जी भाई, जो डिवाइस हमने izha के लॉकेट में फिट की थी उसके मुताबिक तो यही जगह है। सही, चुकन्ना हो जाओ।
आर्यान के कहने पर वो दोनों भी गन लोड करते कार से उतरे थे।
होशियार रहना, जो भी सामने आए उसे शूट कर देना। izha हमें हर हाल में सलामत चाहिए।
आर्यान के कहने के साथ ही वो तीनों फूंक फूंक कर कदम रखते उस जगह में दाखिल हुए थे जो बाहर से खंडरनुमा थी। अंदर से उसकी हालत उससे भी ज़्यादा खस्ता थी। मगर हैरत की बात ये थी कि अगर वो सही जगह पर थे तो वहाँ कोई सिक्योरिटी क्यों नहीं थी। उस सन्नाटे में आर्यान को अपने दिल की तेज़ धड़कनें साफ सुनाई दे रही थी।
हैरत है भाई, अगर izha यहाँ है तो फिर यहाँ कोई गार्ड क्यों नहीं है? और तो और ये खामोशी।
अभी वो आगे कुछ कहता वहाँ गोली चलने की आवाज़ पर वो तीनों हवास बाख्ता से इधर उधर देखने लगे।
भाई,
पीछे खड़ा शख्स आर्यान का निशाना बांध चुका था। अभी वो गोली चलाता हमजा उसे धक्का देते खुद आर्यान के सामने दीवार बन गया। गोली उसके बाजू को चीरती निकल गई। फैसल ने फ़ौरन उस शूटर का निशाना बांधा था।
आर्यन और हमसा दरवाजे की ओट में हुए थे। फैसल का निशाना ख़राब करते अभी वो भागता, आर्यन ने उसकी टांग का निशाना बनाया। गोली उसकी टांग को ज़ख्मी करते निकल गई, जिसकी वजह से वो दिलखराश चीख मारता फर्श पर ऊंधे मुँह जा गिरा। फैसल उसकी तरफ लपका, जबकि आर्यन ने हमसा की तरफ देखा, जो होंठ पीछे दर्द ज़ब्त किए बाजू पर हाथ रख के खड़ा था। टाई खोलते आर्यन ने उसके बाजू पर बांधी।
तुम ठीक हो हमजा? जी भाई, मैं ठीक हूँ।
आर्यन का हाथ थपथपाते हमसा ने तसल्ली कराई।
बताओ मुझे, मेरी शहजादी कहाँ है? वरना अभी तेरा भेजा उड़ाने में सेकंड नहीं लगाऊंगा।
उसके सर पर गन रखे फैसल शिद्दत से धाड़ा।
मुझे नहीं पता, मुझे छोड़ दो। छोड़ दें? तुझे कैसे छोड़ दें? तूने मेरे भाई को जान से मारने की कोशिश की है। तेरी वजह से मेरा एक भाई ज़ख्मी हुआ है। शराफत से बता दे, वरना मेरा दिमाग घूम गया तो तेरे सारे ख़ानदान को पाताल में पहुंचा दूंगा।
उसके चेहरे पर बेदर पे थप्पड़ मारे फैसल जुनूनी बना चीख रहा था।
छोड़ दो इसे फैसल, शायद ये वाकई नहीं जानता।
फैसल को उससे दूर हटाते आर्यन ने बेबसी से कहा। तभी कमरे में मोबाइल की आवाज़ उभरी। फैसल ने उस शूटर की जेब टटोली, उसके फ़ोन को बरामद करते उससे फ़ौरन कॉल लाउड स्पीकर पर डाली। गन उसके सर पर रखे उसे बोलने का इशारा दिया।
जी जी बॉस। काम हुआ कि नहीं, जल्दी बताओ। आर्यन मलिक मर गया या जिंदा है?
स्पीकर से उभरती आवाज़ वो तीनों पल में पहचान गए थे। फैसल और हमसा का खून खोल रहा था। आर्यन ने उसे हाँ में जवाब देने को कहा।
जी जी बॉस, काम हो गया है, वो मर गया।
उसके गले में मादूम सी गिल्टी उभरी। दूसरी तरफ मुकाबिल का दिल भंगड़े डालने को कर रहा था।
तुम तुम सच कह रहे हो? वो आर्यन मलिक मर गया? मुझे यकीन नहीं आ रहा जावेद।
वो खुशी से दोहरा होता चीख पड़ा।
जी बॉस, सच कह रहा हूँ।
वो मिनमिनाया।
तुमने मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश पूरी की है जावेद। मैं तुम्हें माला माल कर दूंगा, तुम जो मांगोगे। बस एक काम और है, उसे भी करते आना। जल्दी पूछ क्या काम है।
उसका कॉलर पकड़े आर्यन ने जबड़े भींचे कहा।
वो क्या काम है बॉस? आर्यन मलिक की बेटी को ख़त्म करना है। एड्रेस मैं तुझे सेंड करता हूँ, वो मेरे आदमी के पास ही है। बस तूने वहाँ जाकर उसे मारना है और मुझे खबर देनी है और फिर वापस आ जाना है।
उसे प्लान समझाते उसे कॉल कर दी।
इस शहनशाह को मैंने जीते जी क़यामत से मुतारिफ़ न करवाया तो मेरा नाम भी फैसल शाह नहीं।
अंगारों पर लौटते फैसल ने एक एक लफ्ज़ चबाकर कहा था। मैसेज की रिंगटोन पर वो तीनों ज़ख्मी शूटर को गाड़ी में डाले उसके बताए हुए पते पर निकले थे। गाड़ी फुल स्पीड से उस फार्म हाउस पर पहुंची थी। जावेद को उसी गाड़ी में लॉक किए वो तीनों गन्स लिए आगे बढ़े, मगर वहाँ का मंजर देख वो तीनों हैरान रह गए। एंट्रेंस पर खड़े गार्ड्स को किसी ने गोली मार दी थी। उन्हें मज़ीद तशवीश ने आन घेरा। अंदर फूंक फूंक कर कदम रखते हुए आगे बढ़ रहे थे। फार्म हाउस में दाखिल होते उन्हें मज़ीद हैरानगी हुई। वहाँ हर तरफ गार्ड्स की लाशें बिखरी हुई थीं। आर्यन का दिल ज़ोरों से धड़का था। ईसा की गुमशुदगी में।
बीते वो तीन घंटे उस पर किसी अजाब से कम नहीं थे और वो अपनी मंजिल के इतने करीब आकर भी वो खाली खाल रह गए थे। वहाँ सिर्फ लाशें बिखरी हुई थीं, कोई नहीं था जो उन्हें उस मंजर की दास्तान सुनाता।
हम सही एड्रेस पर आए हैं। अगर तो ये सब किसका किया धरा है? इसका मतलब यहाँ शहंशाह का दुश्मन भी मौजूद है। इज़ा यहाँ भी नहीं है। या अल्लाह मेरी शहजादी मुझे लौटा दे।
चेहरा उठाए इस तमाम वक्त में फैसल की आंख से वो पहला मोती टूटकर थाड़ी में जज्ब हुआ था। आर्यन अपनी जगह सुन हुआ खड़ा था। ज़हन मफलूज हो रहा था। आखिर कौन उसकी बेटी को ले जा सकता है? शहंशाह के अलावा कौन सा नया दुश्मन ऐसा पैदा हो गया था जो इस तबाही से टक्कर लेने चल पड़ा था? आर्यन ने ज़ोर से आंखें मीची, आंसू को पलकों की बार पर सख्ती से रोके उससे मोबाइल निकाला था। जब सामने कमरे में मौजूद हस्ती जानी पहचानी आवाज़ों पर नोब घुमाए फ़ौरन से बाहर आई थी। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर उन तीनों ने गर्दन मुड़ी और उस मुआवजे पर वो तीनों अपनी जगह साकित रह गए। ऑरेंज कलर की शॉर्ट से फ्रॉक में मलबूस वो छः साल बच्ची और कोई नहीं, आर्यन मलिक की रोज़ और हमजा फैसल की शहजादी थी। डैड! वो खुशी से चहचहाती उसकी तरफ लपकी। वहीं सब छोड़े आर्यन ने भी भागते अपनी बेटी को बाहों में उठाए उसे ढेर सारा प्यार किया था।
डैड की प्रिंसेस, आप ठीक हैं? आपको कुछ हुआ तो नहीं? कोई चोट तो नहीं लगी?
उसके चेहरे, हाथ, बाजू, पाँव को छूते आर्यन दीवाना वार अपनी बेटी को देख रहा था। उफ डैड, मैं ठीक हूँ। छः साल ईसा ने अपने सर पर नन्हा सा हाथ रखे अपनी मामा का कहा जाने वाला जुमला हमेशा की तरह दोहराया था। उसकी हरकत पर मुस्कुराते वो तीनों जाने कितनी बार अपने रब का शुक्र अदा कर चुके थे।
प्रिंसेस, आपके साथ यहाँ कोई और भी है क्या?
उसे फैसल को देते आर्यन ने उसके सामने आते सवाल किया ताकि वो उन बिखरी लाशों को न देख सके। हमजा को इशारा दिया कि वो फार्म हाउस को पूरी तरह चेक करे। हाँ।
कौन था यहाँ शहजादी?
ये था। जवाबन ईसा ने अपनी नन्ही हथेली सामने की।
ब्लैक डेविल।
वो दो लफ्ज़ दोहराते आर्यन मुश्ताल सा हुआ और उन दोनों ने बायक वक्त एक दूसरे को देखा। यहाँ शहंशाह का दुश्मन ही मौजूद था, मगर वो आर्यन मलिक का दुश्मन नहीं था। आर्यन गहरी सोच का शिकार हुआ। ज़हन ने कुछ तारों को जोड़ने की भी कोशिश की थी। ईसा की आवाज़ से पलट आया। इन अंकल को क्या हुआ? ज़मीन पर पड़े गार्ड की तरफ इशारा करते उसे मासूमियत से दरियाफ्त किया।
ये सो रहे हैं शहजादी।
फैसल उसे लिए बाहर निकलने लगा। इनकी मामा अंकल को रूम में नहीं सुलवाती क्या पॉप्स? थोड़ी पर उंगली रखे वो फैसल को हंसने पर मजबूर कर गई।
इनकी मामा आने वाली हैं, अभी आप वापस चलो, आपकी मामा परेशान हो रही हैं।
मामा क्यों परेशान है?
क्योंकि शहजादी यहाँ आ गई ना, इसलिए।
उसे गाड़ी में बिठाए फैसल ने हमजा और आर्यन की तरफ देखा। हमजा को उस फार्म हाउस में लाशों के सिवा और कुछ नहीं मिला था। मुकाबिल उनकी सोच से भी ज़्यादा शातिर था। अपने पीछे वो उनके लिए कोई पहेली छोड़ कर गया था जो कि उसका नाम था।
अपने कंधे पर मानूस सा लम्स महसूस करते आर्यन झटके से उठ बैठा। आंखों के किनारे अभी भी भीगे हुए थे। उसे नज़र वहाँ की जहाँ गाड़ी मलिक विला की एंट्रेंस पर रुकी थी। इस गुस्से की आमद को सोचते आर्यन का दिल आज भी उतनी ही शिद्दत से दुखता था जितना उस फ़ोन कॉल पर अजियत में मुब्तला हुआ था, जिसके ज़रिए उसे ईसा की गुमशुदगी की खबर सुनाई गई थी।
आप ऐसे हिम्मत हार गए तो हमारी हिम्मत भी टूट जाएगी भाई। मैं हिम्मत नहीं हारा हमज़ा, मुझे हर हाल में अपने अल्लाह पर यकीन है। मेरी बेटी के ज़रिए मुझ पर आजमाइश उतारी गई है, वो मेरी जान का टोटा है, इसलिए मुझे इतनी तकलीफ़ है और यही तकलीफ़ मुझे मेरे अल्लाह के मज़ीद करीब कर रही है, क्योंकि मुझे ये भी मालूम है कि हर हाल में अल्लाह मददगार ज़रूर होगा।
उसका कामिल यकीन बीस साल बाद भी वैसा ही पुख्ता था। गाड़ी पोर्च पर खड़ी किए हमज़ा ने उसका कंधा थपथपाया। वो तीनों चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए मलिक विला में एंटर हुए। हमेशा की तरह ईसा लाउंज में बैठी उसका इंतज़ार कर रही थी। डैड, आप आ गए?
यस माय प्रिंसेस।
आर्यन ने उसके माथे पर बोसा दिया।
कैसा गुजरा आपका आज का दिन? और कोई शरारत तो नहीं की ना?
उसे अपने साथ सोफे पर बिठाए आर्यन पूरी तवज्जो से उसकी तरफ हम्मतन गोश था। हमज़ा और फैसल उनका प्यार देखकर मुस्कुराते वहीं बैठ गए थे। आज का दिन अच्छा गुजरा डैड, पर मैं उदास हूँ।
क्या हुआ शहजादी, क्यों उदास हो आप?
पॉप्स, दिल बीमार है ना? उसके आसुर्दगी से कहते ही जहाँ वो सब परेशान हुए, वहीं फैसल झटके से उठा, ऊपर अमीमा के कमरे की तरफ भागा था।
क्या हुआ है आपके दिल को बेटा?
छोटे पापा, उसे बहुत तेज़ बुखार है। सुबह तक ठीक थी, पर जब यूनी से वापस आई तो काफ़ी तेज़ बुखार था। दादा ने डॉक्टर को बुलाकर मेडिसिन दी थी। वो दोनों सर हिलाते सुन रहे थे। डैड, मुझे ना आपसे बहुत ज़रूरी बात करनी है।
जी बोलें।
आर्यन ने कहते पानी का ग्लास मुंह में लगाया। डैड, मुझे गन चाहिए और चलानी भी सिखाएं। राजसाराना अंदाज में कहते ईसा ने उसके सर पर धमाका किया। आर्यन को अच्छा लगा लगा। वो खांसता हमजा की तरफ देखने लगा जो हंसता उसे ही देख रहा था।
ये नामुमकिन है प्रिंसेस।
प्लीज़ ना डैड, प्लीज़। वो बाजू पकड़े जिद पर उतर आई।
आपकी मामा हम दोनों को मलिक विला से बाहर निकाल देंगी प्रिंसेस, समझो प्लीज़।
आर्यन ने इल्तिजाइया लहजे में कहा, तो कोई बात नहीं डैड, हम दोनों नाना जान की तरफ चले जाएंगे। ईसा ने फ़ौरन मस्से गाल दिया जैसे पहले से ही सोच कर बैठी हो। आर्यन ने पहले उसे फिर हंसी ज़ब्त करते हमजा को घूरा।
आपके डैड आपकी मामा के बगैर चंद लम्हे नहीं रह सकते प्रिंसेस, आप वहाँ जाकर रहने की बात कर रही हैं।
हमजा के जवाब पर जहाँ आर्यन मुस्कुरा दिया, वहीं ईसा ने मुंह बसोड़ लिया। डैड, मुझे गन चाहिए, बस चाहिए, इसके अलावा मुझे कुछ नहीं पता। वो बात थी।
तौबा करो ब्लैक रोज़, अगर तुम्हें गन ले दी तो लाहौर के हॉस्पिटल मरीजों के लिए कम पड़ जाएंगे।
अंदर आते ही आयशा ने तासुब झाड़ते कहा, तुम चुप करो नकलची बंदर। उसकी ख्वाहिश मुस्तरद करने वाले को ईसा ने वहीं से लताड़ा था।
देख रहे हैं बड़े पापा, ये मेरी बिल्कुल इज्जत नहीं करती।
उससे गमगीन लहजे पर ईसा पूरा मुँह खोले उस आफत को देखने लगी।
अपनी इज्जत अपने हाथ में होती है yahiya।
जवाब हमसा की तरफ से आया।
मगर मेरे हाथों में तो सवाए लकीरों के कुछ नहीं है डैड।
बिल्कुल वैसे ही तुम्हारे दिमाग में भी सिवाय भूसे के कुछ नहीं है। उन तीनों ने मुड़कर देखा जहाँ natasha अपनी जैकेट पर बाजू डाले थकन आलूदा चेहरा लिए उनके बीच आई थी।
लो, एक आफत कम थी जो दूसरी भी टपक पड़ी।
yahiya तासुब झाड़ा, अब जहाँ हमारा सरदार होगा वहाँ हमने तो होना ही है। उसे सिच करती हुई खिलखिला कर हंसी। आर्यन और हमसा उसकी दुर्गत बनते देखकर हंस रहे थे। उनकी नोक झोंक देखकर उन्हें हमेशा अपना टाइम याद आ जाता था।
अच्छा अच्छा, बहुत हुआ, जाओ फ्रेश हो जाओ, खाने का वक्त होने वाला है।
मैं अभी जा रही हूँ डैड, पर मुझे जवाब हाँ में चाहिए। natasha के इशारों पर जल्दी से बात ख़त्म करते izha सीने फलांगते ऊपर को चली गई थी। आर्यन ने माथा मसला। अगर वो हाँ करता तो उसकी मासूम बीवी नाराज़ होती थी, अगर ना करता तो प्रिंसेस, मतलब वो जो भी करता हार दोनों तरफ से उसकी ही होनी थी।
डैड, स्नो वाइट कहाँ है?
yahiya ने किचन में झांकते लाउंज में वापस आते पूछा, क्योंकि अक्सर उसकी वापसी पर कोई और ना सही मगर amima उससे का इंतज़ार करती मिलती थी। ना जाने कैसी उल्फत थी कि उसे भी अब सबसे पहले उसे देखने की आदत हो गई थी।
वो बीमार है, अपने रूम में है।
हमसा के बताते ही yahiya अपने कमरे की बजाय उसके कमरे की तरफ मुड़ गया। क्या हुआ है मेरी गुड़िया को? natasha ने मलाइका के अंदाज में सवाल किया। बस थोड़ी सी तबीयत खराब है आपी। अल्लाह पाक तुम्हें सेहत दे मेरी प्यारी गुड़िया। natasha चॉकलेट्स वाला बैग उसके पास रखती बोली। तो उन सब ने बायक वक्त आमीन कहा। भाई शायद आज लेट वापस आए। उनके खामोश होने पर izha मुद्दे पर आई। मगर मैं आज हर हाल में उससे बात करूँगी रोज़। वो पुरअज़्म सी बोली। amima और उसके पास बैठी afaf बस उन दोनों को देखने पर इक्तफ़ा कर रही थी। रूम का डोर नॉक हुआ तो natasha ने दरवाज़ा खोला। सामने yahiya को बत्ती सी निकाले देख उसे वहीं से दरवाज़ा बंद कर दिया। बाहर खड़ा yahiya अपनी इतनी तौहीन पर सबके खून भर के रह गया। आप ही कौन था? amima की बेचैन सी आवाज़ उभरी। एक ही तूफान तोहफे में मिला है मलिक विला को गुड़िया। तो आप भी दरवाज़ा खोले ना, वो किसी काम से आया होगा। नजरें अपने हाथों पर टिकाए हुए मिनमिनाई। पास खड़ी izha और natasha उसे देखती मुस्कुरा दी। चलो afaf आ जाओ, खाना खा लो। izha उसे बुलाती अपने साथ लिए। वो तीनों उसके कमरे से बाहर निकली जहाँ yahiya दीवार के साथ टेक लगाए मोबाइल में मसरूफ़ खड़ा था। उनके बाहर आते ही कुछ कहे बगैर वो amima के कमरे में आया।
तुम भी इनके साथ मिलकर मुझे इग्नोर करने लगी हो स्नो वाइट। मुझे तुमसे ऐसी उम्मीद हरगिज़ नहीं थी।
yahiya अजीम दुखी लगने लगा। मैं तुम्हें इग्नोर नहीं कर सकती, जानते हो तुम।
अमीमा के लहजे में छुपा तासुर yahiya को आज फिर गर्दन झुकाने पर मजबूर कर गया।
हाँ, क्योंकि हम दोनों बेस्ट फ्रेंड हैं।
अगले ही लम्हे खुद को नॉर्मल करते yahiya ने हमेशा से बोले जाने वाला जुमला दोहरा दिया। हाँ, उसकी आवाज़ इतनी कम थी, खुद अमीमा भी नहीं सुन पाई। वो शख्स कभी उसकी मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से नहीं देता था, जाने क्या वजह थी। अमीमा शाह आज भी बस उसे हसरत भरी निगाहों से देखती रही।
अब नज़र लगाओगी क्या मेरे हुस्न को?
उससे शरीर लहजे में कहा तो अमीमा भी फीका सा हंसी।
अच्छा, तबीयत कैसी है अब?
ठीक हूँ, मुझे क्या होना है? उससे कंधे उचकाए।
कुछ तो हुआ है, तुम्हारा चेहरा यूं उतरा उतरा सा है।
तुमने कब से चेहरे पढ़ने शुरू कर दिए yahiya?
जब से तुमसे मिला हूँ स्नो वाइट।
शाह ने बेनियाजी थी। अच्छा, तो क्या और कुछ नहीं सीखा मुझसे? वही चुप था सा लहजा। वो एकदम से सीरियस हुआ, उसे देखने लगा।
तुम हमेशा हर बात का रुख एक ही तरफ क्यों ले जाती हो स्नो?
लहजा धीमा था, मगर आवाज़ की सख्ती वाज़ेह थी। अमीमा बेबस निगाहों से उसे देखती चेहरे पर कंफर्टर डाले लेट गई।
मुझे तुम्हारी यही आदत बहुत बुरी लगती है।
चेयर को ठोकर मारे सबसे कहते उससे अमीमा का बाजू दबोच लिया। बेसाख्ता उसके मुंह से सिसकी निकली और वो उठ बैठी। yahiya ने उसकी कलाई पर नजर डाली जहाँ उंगलियों के मीठे मीठे निशान थे।
ये ये क्या हुआ है?
वो एकदम से तैश में आ गया। कुछ नहीं हुआ, आज यूनी में चोट लग गई थी।
झूठ नहीं बोलो स्नो, ये उंगलियों के निशान हैं। क्या किसी ने?
उसकी जांची नज़रों से लम्हे भर को नजरें चुराते अमीमा ने अपना बाजू छुड़वा लिया। तुम्हारा कोई कंसर्न नहीं है और ये वाकई में चोट ही लगी थी, अब तुम जा सकते हो। बेड से नीचे उतरे वो yahiya को कुछ भी कहने का मौका दिए बगैर वॉशरूम में बंद हो गई।
फाइन, बाहर में जाओ मेरी तरफ से। नहीं बताना ना बताओ, अब बात मत करना मुझसे।
ऊंची आवाज़ में कहते हुए निकल गया। अंदर दीवार के साथ लगी अमीमा ने अपना आंसुओं से तर चेहरा सामने शीशे में देखा। मैं तुम्हें कभी कुछ नहीं बताऊंगी yahiya, कभी नहीं। ज़िद्दी अंदाज में कहते उससे चेहरे पर पानी फेंका था। वहाँ सब खाने की टेबल पर मौजूद थे, सवाए murslin, yahiya, taha और अमीमा के। ज़ारा उसी गैर मौजूदगी पर पहले ही मुश्ताल से बैठी थी और फिर सामने से आते गुस्से से भरे yahiya को देखते उठते उसकी तरफ बढ़ी। yahiya बेटा, खाना ठंडा हो रहा है।
नहीं खाना मुझे।
वो ठा की आवाज़ से दरवाज़ा बंद करते उसे मामूल की तरह खुद को कमरे में बंद कर दिया।
लगता है फिर लड़ाई हुई है इसकी और स्नो की। ज़ारा तुम बैठो, मैं देखता हूँ। नहीं हमजा, ज़ारा को जाने दो।
अयान की आवाज़ पर वो वापस बैठ गया और ज़ारा उसके कमरे की तरफ चली गई। इस सारे वक्त में फैसल खाने से हाथ रोके चुपचाप सर झुकाए बैठा था। स्नो से लड़ाई हुई है मेरे शहजादे की, भला खाने से क्या नाराज़गी फिर? वो मान जाएगी हमेशा की तरह। जानते तो हो स्नो किसी से भी ज़्यादा देर नाराज़ नहीं रहती।
मगर मामा, लड़ाई होती ही क्यों? अगर वो अपनी ये फजूल की ज़िद छोड़ दे तो?
लहजे में बेबसी दर आई।
वो हमेशा ऐसी बातें करती है, मुझे उससे चिढ़ होने लगती है।
कैसी बातें करती है वो yahiya?
ओ कम ऑन मामा, आप तो ऐसे रिएक्ट ना करें जैसे आपको कुछ पता ही नहीं है।
हाँ मुझे नहीं पता yahiya, मुझे बताओ।
मामा, पूरे मलिक विला को मालूम है स्नो मुझे पसंद करती है।
बोलते हुए हिचकिचाया। सारा चाची नज़रों से उसे देखती रही। यही तो मैं भी जानना चाहती हूँ yahiya, जब पूरे मलिक विला को उस लड़की की पसंदीदगी नजर आती है तो तुम्हें क्यों नहीं? लहजा ठंडा था।
क्योंकि मुझे उससे मोहब्बत नहीं है, वो सिर्फ मेरी कज़न है, मैं उसके मुतल्लिक ऐसा कुछ नहीं सोचता। फॉर गॉड सेक, आप सब उसे क्यों नहीं समझाते?
अब क्या वो सबसे चीख पड़ा। सच्ची मोहब्बत करने वालों पर कोई लफ्ज़ असर नहीं करते yahiya।
What ever मामा, मेरे लिए ये मोहब्बत सिर्फ एक तफरी जैसी है, उसके सिवा कुछ नहीं।
लापरवाही से कहते वो सोफे पर दराज हो गया। वो बहुत अच्छी है yahiya। सारा ने एक आखिरी कोशिश करनी चाहिए।
जानता हूँ मामा, मगर मुझे वो अच्छी नहीं लगती।
उसे साफ गोई से काम लिया। क्या कमी है उसमें yahiya? सारा की हद से सवा हुई। वो गुस्से से फुनकारी।
वो डरपोक है मामा, और मुझे डरपोक लड़कियों से चिढ़ है। मैं ऐसी लड़कियों से दूर भागता हूँ। उसे सिर्फ मेरी अच्छी दोस्त रहने दे बेहतर है, इससे ज़्यादा उसे मेरे लिए कुछ ना बनाए।
एक ही सांस में कहते वो उठता टॉवल उठाए वॉशरूम की तरफ चला गया। सारा अफसोस से बंद दरवाजे को घूरती रह गई। वो कमरे से बाहर आई जहाँ फैसल गुमसुम सा साकित खड़ा था। सारा कुछ कहती वो लंबे लंबे डाक भरता निकल गया। वो शिकस्ता कदम लिए कमरे में आई। हमसा को बेड पर बैठे देख सारा दरवाज़ा बंद कर दी। बेड पर आई, उसके पास उसे लिपट गई।
क्या हुआ मेरी जंगली बिल्ली?
हमसा ने उसके बाल सहलाए। हमसा, yahiya कहता है उसे amima नहीं पसंद क्योंकि वो डरपोक है। कहते उसकी आंख से आंसू निकलता हमसा की शर्ट पर जा गिरा। उसे रोता देख हमसा गमगीन हुआ।
यार ज़ारा, रोना बंद करो, वरना तुम्हारे साहबजादे को मैंने अभी जाकर मुर्गा बना देना है।
उसका चेहरा हाथों में थामे इंतहाई मोहब्बत से हमसा ने उसके आंसू चुने थे। अल्लाह उसे वक्त रहते मोहब्बतों की कदर करना सिखा दे हमसा। मुझे डर लगता है क्योंकि जब हम किसी की मोहब्बत को हद से ज़्यादा आजमाते हैं तो वो फिर मोहब्बत नहीं रहती, वो वक्त के साथ नया रूप धार लेती है। मोहब्बत का गम इंसान को बदल देता है। उफ़, अल्लाह पूछे तुमसे, खड़ूस इंसान, एक अपने दीदार के लिए मुझसे क्या क्या करवा रहे हो। पहली मंजिल के पाइप के साथ चिपकी बड़ी महारत से खिड़की तक रसाई हासिल करने वाली उस लड़की ने उस रात की खामोशी में सड़ा सा तबसरा किया था। है गिन गिन के बदले ना लिए तो मेरा नाम भी natasha वकास रज़ा नहीं। खिड़की से अंदर जंप लगाए उसने उसे ख्यालों में मुखातिब किया। कमरे में आते ही उसने बड़ी बड़ी आंखों से पूरे कमरे का जायज़ा लिया। ब्लैक एंड वाइट इंतसाज से सजा वो कमरा इंतहाई डिसेंट लग रहा था। बेड पर बिछी काली स्याह बेडशीट को देखने उसने दाईं साइड पर वार्डरोब की तरफ देखा, वहाँ से बाईं साइड तरफ उस दरवाजे को घूरा जो उसके मुताबिक उसका स्टडी रूम था।
वो कमरे में कहीं नहीं था। natasha ने कुछ सोचते स्टडी की तरफ कदम उठाए और धड़ल्ले से दरवाज़ा खोले उसके स्टडी रूम में दाखिल हुई, जहाँ murslin कुछ देर पहले ही फ्रेश होकर एक ज़रूरी केस स्टडी करने की नीयत से आया था। ऐसे तो उसके रूम में कभी किसी ने भी आने की कोशिश किया जुर्रत भी नहीं की थी, जैसे आज वो मैडम दाखिल हो चुकी थी। गहरे तअम्मुल से मुड़ते murslin ने इस दलेरी की मूरत को सर ता पैर नागवारियत से देखा।
ये क्या बदतमीज़ी है? ऐसे आते हैं किसी के कमरे में?
वो अपनी जगह से उठता धाड़ा। natasha उसे घूरते उल्टे कदम लिए कमरे का दरवाज़ा बंद करते बाहर निकल गई। फिर से दरवाज़ा नॉक किया और कहा, मैं अंदर आ जाऊँ? अंदर खड़े murslin का दिल अपना सर पीटने को चाहा। कोई जवाब ना पाकर वो खुद ही कमरे में आ गई। देखा, तुमने मुझे फिर जवाब नहीं दिया, इसी में शराफत की बजाय बदतमीज़ी से तुम्हारे कमरे में आ गई। सिंपल। किताबें देखती वो लापरवाही से उसे बताने लगी।
तुम मेरे कमरे में आई नहीं, ज़बरदस्ती घुसी हो।
हाथ से किताब झपटते सबसे कहा,
एक मिनट, तुम मेरे कमरे में आई कैसे? मैंने तो दरवाज़ा लॉक किया था।
वो उसकी तरफ मुड़े हैरत से पूछने लगा, मैं खिड़की से आई हूँ। natasha के जवाब पर murslin तंग रह गया। खिड़की से कमरे में आने वाली आदत उसे अपने बाप से विरासत में मिली थी।
तुम्हारा दिमाग ठीक है? तुम पाइप से चढ़कर यहाँ आई हो, जानती भी हो अगर इतनी ऊंचाई से गिरती तो कोई फड्डी पसली सलामत ना रहती।
हाँ, फिर सब कहते बेचारी महबूब के दीदार को तरसी लड़की ने ऊंचाई से कूदकर जान दे दी। आंखों पर बाजू रखे वो भरपूर एक्टिंग करती बोली,
इतनी घटिया एक्टिंग मैंने आज तक नहीं देखी।
वो तिलमिलाया, देखोगे भी नहीं क्योंकि natasha रज़ा जैसी कोई नहीं है। वो इतराई। murslin ने गहरा सांस भरा और स्टडी रूम का दरवाज़ा खोलते कहा,
तुम यहाँ से खुद दफ़ा होगी या मैं तुम्हें उठाकर बाहर फेंक दूँ?
मेरे ख्याल से दूसरा ऑप्शन बेस्ट रहेगा। natasha चहचहाई। murslin का पारा हाई हुआ। उसका बाजू पकड़े उसने natasha को स्टडी रूम से बाहर निकाल खड़ा किया।
मैं पहले बहुत थका हुआ हूँ, मज़ीद दिमाग ख़राब मत करो, जाओ यहाँ से।
उसे दरवाजे की तरफ इशारा किया, मुझे मेरे सवालों का जवाब दो, मैं चली जाऊंगी। वो भी एकदम से सीरियस हुई।
मेरे पास तुम्हारे फजूल सवालों का कोई जवाब नहीं है, जा सकती हो तुम।
तो फिर ठीक है, आज इस तमाशे को यहीं ख़त्म कर दो। उसके बेतासुर लहजे पर वो एकदम से पलटा। natasha की बढ़ाई गन को देखते murslin को उस पल वो जुनूनी लगी थी।
मेरा भी तुम्हें शूट करने का कोई मूड नहीं है, बाहर निकलो मेरे रूम से और फिर जो मर्जी करो।
सफाकियत से कहते murslin ने उसको दरवाजे की तरफ धकेला। जवाबन natasha ने इतनी तौहीन पर सबके कड़वे खून भरे गन अपनी कन पट्टी पर रख ली। ऐसे नहीं तो ऐसे सही। अभी वो ट्रिगर दबाते murslin ने उसका गन वाला हाथ पकड़े झटक दिया। गन दूर जा गिरी। एक नज़र फर्श पर गिरी गन को देखते murslin ने गज़बनाक तेवरों से उसे घूरा था, जो दांत निकाले उसे ही देख रही थी। मोहब्बत का इकरार भी नहीं करते और मरने भी नहीं देते, तो इसको मैं क्या समझूं वकील साहब? उसने फिर एक्टिंग की।
बकवास बंद करो और जाओ मेरे कमरे से।
murslin उसे कहकर पलटा ही था। कमरे के दरवाजे पर दस्तक देती हुई natasha ने बत्तीसी निकाले अभी कमरे के नॉब को घुमाना चाहा। murslin ने उसकी कलाई जकड़े अपनी जानिब घसीटा। इस अफ्ताद पर natasha कटी डाल की तरह उसके सीने से टकराई। इससे पहले ही उसने खुद को संभालते फासला कायम रखा।
दिमाग ख़राब हो गया है तुम्हारा, और किसी ने रात के इस पहर तुम्हें मेरे रूम में देख लिया तो जानती हो क्या होगा?
वो जबड़े भींचे उसके चेहरे पर गुर्राया। हाँ, हमारा निकाह होगा। वो चहचहाई। murslin ने उसके मुंह पर हाथ रखे आंखें दिखाईं।
अब अगर तुम ऊंचा बोली तो?
वो मज़ीद नज़दीक आया। natasha तेज़ हुई धड़कनों में बस उसे घूर कर रह गई।
स्टडी रूम में जाओ फ़ौरन और बाहर मत निकालना।
उसे हुक्म सुनाते वो खुद दरवाजे के पास आया और बाहर खड़े फैसल को देखकर पल को गड़बड़ा गया।
डैड, आप यहाँ रात के इस वक्त? सब खैर तो है? आप परेशान लग रहे हैं, कुछ हुआ है क्या?
अंदर लाते murslin उन्हें सोफे पर बिठाए कदर परेशानी से मुतासिर हुआ।
दिल अजीब हो रहा था बेटा, सोचा थोड़ी देर तुम्हारे पास आ जाऊं। आप मुझे बुला लेते डैड, मैं आ जाता।
एक नज़र पीछे स्टडी के बंद दरवाजे पर डाले murslin बैठा मोहब्बत से खोया हुआ।
जीते रहो बेटा। मुझे बताएं क्या परेशानी है? किसी ने कुछ कहा है क्या? नहीं बेटा, किसी ने कुछ नहीं कहा। ये आप भी जानते हैं डैड, क्या आप मुझसे कुछ छुपा रहे हैं?
murslin ने ज़रा जोर डालते कहा तो फैसल ने ज़ारा और yahiya के दरमियान हुई सारी गुफ्तगू से बता दी। अंदर खड़ी natasha का दिल उस वक्त yahiya का सर फाड़ने को जा रहा था। दूसरी तरफ उसे amima का सोचते ही कुछ हो रहा था।
तो अब आप क्या चाहते हैं डैड?
उसने बेतासुर लहजे में इस्तिफ़सार किया। वो अलग बात थी, कड़े ज़ब्त के बावजूद भी उसकी आंखों में फैली सुर्खी इस वक्त सामने वाले का दिल हिलाने के लिए काफ़ी थी।
मैं सिर्फ इतना चाहता हूँ स्नो खुश रहे। अगर yahiya उसकी ज़िंदगी में नहीं है तो मूव ऑन कर ले।
उसने अपने डैड को इतना बेबस आज तक नहीं देखा था, मगर वो एक बेटी का बाप था जिसे मसलहत से काम लेना था, सिर्फ अपनी बेटी के लिए।
और और क्या डैड? और ये कि yahiya के इस रद्द अमल की वजह से किसी भी रिश्ते में कोई तब्दीली नहीं आनी चाहिए।
वो जानता था murslin amima को लेकर किस हद तक पोसेसिव है। उसे खबरदार करना ज़रूरी समझा। कुछ देर मज़ीद उसे दिलासे और तसल्लियाँ देने के बाद murslin फैसल को उसके कमरे तक छोड़ आया था। अपने कमरे में वापस आते वो सीधा स्टडी रूम में गया और अपनी मखसूस नशिस्त पर बैठ गया। natasha वहाँ कहीं नहीं थी और उसके होने ना होने से उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। आंखों पर बाजू रखे वो साकित बैठा था। अगले ही लम्हे स्टडी रूम का दरवाज़ा खुलने और बंद होने की आवाज़ आई। उसने आंखों से बाजू हटाया, जहाँ natasha ट्रे में कॉफ़ी का मग रखे अंदर आई और उसे उसके सामने टेबल पर रख दिया। ये तुम्हारे लिए, इससे तुम्हारी थकन मिनटों में गायब हो जाएगी।
तुम यहाँ से चली जाओ, मैं अकेला रहना चाहता हूँ।
वही बेतासुर लहजा। अच्छे बच्चे जिद नहीं करते आइस बियर। वो मुस्कुराई।
क्या चाहती हूँ? क्यों दिमाग ख़राब कर रही हो मेरा?
वो उकता गया। मैं चाहती हूँ तुम मेरी सारी बातें मानो और मैं तुम्हारी एक भी ना मानूं।
अब इतने भी बुरे दिन नहीं आए murslin शाह पर कि तुम्हारी बातें मानता फिरूं।
वो बदमज़ा होता बोला। natasha ने मुँह पसोरे उसे घूरा। वो कोई जवाब देती। मोबाइल पर मैसेज की रिंगटोन सुने। natasha ने फ़ौरन मोबाइल निकाला। ये कॉफ़ी पी लेना, अभी मुझे जाना है, फिर मुलाकात होगी।
अल्लाह करे वो दिन कभी ना आए।
murslin की बुड़बुड़ाहट उसके कानों में वाज़ेह सुनाई थी। तंज़िया मुस्कुराहट उसकी तरफ उछाले वो जैसे आई थी वैसे ही कमरे से बाहर निकल गई।